हेलो फ्रेंज कैसे हैं आप आज हम आपके साथ शेर करने जा रहे हैं 22 इंच चेस्ट की कटिंग का शर्ट पहले मैंने 20 का किया था आज मैं 22 का कर ले हूँ इसी तरह सीरीज बनाएंगे सारे नाप मैं आपको बताऊंगी तो यहाँ पे मैंने कपड़े को डबल फोल्ड कर लिया है यहाँ यह कपड़ा मेरे पास डबल फोल्ड है तो यहाँ पे मैं कटिंग मोडे का हिसाब तीरे का हिसाब सारा मैं आपको समझा दूँगी की कैसे करना है तो यहाँ पे जो मेजरमेंट है पहले मैं वो बता देती आपको छाती का नाप हमारे पास 22 इंच है कमर का हमारे पास 20 है हिप हमारे पास 26 है तो यहाँ पे जो तीरा हमने लेना है वो 6 इंच लेना है नॉर्मल गले के लिए अगर आप बैन वाला गला अपना रहे हो तो आप 7 इंच लोगे अगर बोर्ड नेक में आ रहे हो तो भी 7 इ इज़ और यहां पर डाउन दे देंगे 1,5-श का और यहां पर 25-收 matrix का p की निचफ का निचान लगाने के बाद उस लाइन को हम नीचे की तरफ फिर डृत की तरफ सीधा कर देंगे यहां पर हम बस्ट का नवाफ लगाते हैं जो बस्ट का नवाफ है वो आपने उस हिसाफ से लगाना है जिस हिसाफ से आपने losing डाल के ले लिया है ये box की line हम सीधी कर देते हैं जो losing डालने के बाद जो हमारा नाप है जो हमने रखना है वो 11 inch है 22 inch चाती का नाप बता रही हूँ तो ये हमारा यहाँ पे 11 inch का निशान लग गया है अगर आपका साड़े 10 हो, पौने 11 हो, सबा 11 हो तो आप इसमें इसी तरह adjust कर लें वो नाप नहीं बनाऊंगी मैं इसी में समझा दूंगी आपको यहाँ पे ये जो measurement है हमारा चाती का 22 inch है मतलब 44 inch हो गया दोनों side का round में ये 44 inch हो गया 44 inch को अब हम 5 से divide कर देंगे तो 8.8 आ जाएगा और इसमें 1 plus कर देते हैं 1 plus margin के लिए हमने जुरूर करना है यहाँ पे 1 plus कर दिया तो यहाँ पे 9.8 आ गया 9.8 हमारा armhole जो total बनता है shirt का यह हमारा बनता है मतलब कटिंग नहीं करना है कटिंग आपने इसमें से 1.5 inch less कर देना है 1.5 inch कौन सा less करना है जो upper chest की cutting होती है वो 1.5 inch की होती है heavy size में तो heavy size में 1.5 inch की cutting हो गई upper chest की वो हमने यहाँ पे less कर देना है normal mode में से तो mode का नाप हमारा है 9.8 date less कर देंगे तो 8.3 रह जाएगा यह अब 8.3 जो नाप है mode की cutting का वो shirt में होगा जो बाजू में होगा वो 9.8 होगा इस चीज़ को आप थोड़ा ध्यान से समझ ले तो यहाँ पे हम 8.3 का निशान देकी है हमारा accurate बन रहा है 8.3 ही आ रहा है तो यहाँ पे हमने निशान जो लगाए थे वो बिल्कुल accurate है यहाँ पे अब हमने इस साइड से 2 इंच का निशान लगाना है काट का जो दोनों पल्लों में डलनी है काट यहाँ पे दोनों पल्लों में काट डलनी है 2 इंच की और जो आगे वाले में डलनी है वो डेड़ इंच की एक्स्टर डलेगी अब दोनों हिस्सों में हमने दो इंच का निशान यहाँ पर लगा लेना है पहले एक पला कटेंगे दूसरा पला से मीची के नाप से कट कर लेंगे तो इसे हम अच्छी तरह घुमा कर इस तरह गोल कर देते हैं अब हमारा यहाँ पर जो कमर का नाप है वो लगाना है कमर का नाप यहाँ पर आठ इंच के निचे लगेगा यह हमारा बीस इंच है तो यहाँ पर हम दस पर निशान लगा रहे हैं यह इस तरह मिल जाएगा, यहाँ पे 2 इंच का हमारा एक्स्रा चलेगा कपड़ा, और यहाँ पे नीचे हिप यहां से 15 इंच, इस वाली कटिंग से यहां तक 15 इंच का gap होना चाहिए, यह निशान हमने 15 का लगा लिया, और यहाँ पे जो हिप का निशान है वो 26 है, 26 मतलब 13, 13 इंच हमने यहाँ पे लगा लिया, अब यह इस तरह मिल जाएगा, यहाँ पे डेडिंग चेक्स्रा लेना है, इस वाली जगा पे यहाँ पे दो, यहाँ पे दो, यह हमारा इस तरह नाप लग गया है, अब आती है बारी अपर चेस्ट की, यह हमारी में चेस्ट हो गई है, देखिए यह हमारा जो नाप है 11 इंच का यह में चेस्ट का है अब आपने अपर चेस्ट का लगाना है अपर चेस्ट यहां से डेर्ड इंच डाउन जाएगी यहां से इधर से नहीं लगाना है अब अब उपर से लगाना है यहां पर डेर्ड इंच हमने निशान लगा लिया यह देखिए और इस वाले निशान को अब हम यहाँ पे इस तरह मिला देंगे और एक चीज़ का ध्यान रखना है कि यह वली जो काट डलनी है यह सिर्फ आगे वाले पले में डलनी है यह काट पीछे वाले पले में बिल्कुल नहीं डालनी है नहीं तो आपका सूट खराब हो यह यह काट दलना एं गले के बाद गले तक सीथा उसके बार ढूं कर दिया आदा इंच और अब इसकी यह में में वाली हमने कट दनी है अब हमने पहले पीछे वाला पल्ला सेम इसी के नापका काटना है उसके बाद हम इसकी आगे वाली काट डालेंगे अब इसके बराबर हम पीछे वाला पल्ला भी कट कर देते हैं अब पीछे वाले पल्ले कीव हमने कटिंग कर दिया है अब इसे हम हटा देते हैं और इस वाले पल्ले को खोल कर आगे वाले को ये वाली कटिंग इसकी प्रंट की काटकी डाल देते हैं इसको मैं खोल के दिखाते हूं आपको इसके उपर रखूंगी तो आपको जारा क्लियर होगा ये लीजिए ये अब हमारी आगे वाली काट भी डाल चुकी है और यहां पे मैंने यह मिजरमेंट आपको सारा आर्म होल का बता दिया है अब यहां पे बारी आती है पीछे वाले गले की कटिंग की पीछे वाला गला कट करना है तो यहां पे हमने धाई इंच कट करना है पौने तीन नहीं करना है अगर पौने तीन आप करोगे तो यह तीन इंच त्यार हो जाएगा यहां पे हमने पौने तीन इंच गला त्यार और यह हमारा पीछे का गला कर जाएगा अब शयर्ट की कटिंग वह गई हैं हम स्लीप्स की कटिंग भी आपको दिखा देते हैं क्योंकि शर्ट और स्लीप्स का मैं पूरा बताऊंगे आपको यह जो बचा हुआ कपड़ा है हमारा शर्ट की साथ का हाफ स्लीप मैंने यहाँ कपड़ेकर रखने के बाद को रखने के लिए पहले लंबाई लगानी है यहां पर G ej कियों आधि ही चोड़ने किकीमें पट्टी कई फोल्ड करके कपडा तो यहां पर लंबाई 12 मेरी-sleeve 3.5 तीन दाउन के लिए यहां पर हम्सक्ष्ट हो दे दिगे यहां पर सवाथीन दे ρहीं we are 9.8 पाइं आप कम रखना है 9.8 का आर्महूल क्ड लगा दिगैं इस तरह अब यहाँ से इसे इसly इसे हल्किस्त गुलाई देते हुए मिलाएंगे यह हमारी बाजुकि शेप लग ग्याई अब यहाँ से इसकी कटिंग करते हैं ऐसे ऑब यह जो इस तरह कर देते हैं हमारी जो पर इसकीच लाई आ जाएगी और तो आगे के दो पल्क ले उठा लेते हैं पीछे बालें थोड़ देते हैं और यहां पर five इन्च से लेके एक इंच तक की काड़ बलते हैं यह UN आगे हम पूरी सीरीज आपके साथ शेर करेंगे इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद